Hey guys welcome to CROSSROADS. तो आज मैं लेके आ गया हूँ आपके सामने न्यू video. ये न्यू video बेसिकली जो भी क्वेश्चंस हैं सीएनजी से रिलेटेड और अमेज में सीएनजी से रिलेटेड स्पेसिफिकली उसके बारे में रिलेटेड है। एंड मैं सारे क्वेश्चंस का इसमें ही जवाब दे दूंगा। एक्चुअली बहुत सारे लोगों ने मेरे कमेंट सेक्शन में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे थे, मैं उसको इंडिविजुअली तो मैं जवाब नहीं दे पाया, बट मैं यहाँ पे सारे सवालों को मैंने एक लिस्ट बना ली है और उसको मैं वन बाय वन सवाल के साथ साथ जवाब देता रहूँगा। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन is कि बी एस सिक्स में सी एन जी लगा सकते हैं या नहीं, सी एन जी लगवाना चाहिए या नहीं, is it worth. तो पहला क्वेश्चन ये है कि भाई बी एस सिक्स में हम लोग सी एन जी लगवा सकते हैं या नहीं। स्पेसिफिकली मैं आ, जो क्वेश्चन जिसने पूछा है उन्होंने अमेज के बारे में नहीं, मतलब स्पेसिफिकली कुछ अमेज के बारे में नहीं कहा है, तो लेकिन मैं इसको थोड़ा आ, पहले जनरली आंसर देते हुए इसको स्पेसिफिकली अमेज के रिलेटेड बताऊंगा। ठीक है, तो बी एस सिक्स में सी एन जी लगवा सकते हैं, ऑब्वियसली लगवा सकते हैं। मेरी गाड़ी जो अमेज जिसकी आपने वीडियोस देखी है वो सी बी एस सिक्स ही है। सी एन जी लगवाना चाहिए नहीं, देखिए ये एक बिल्कुल एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ये आप पर डिपेंड करता है। इसमें बहुत सारे पैरामीटर्स हैं, उसको देख के आप ये डिसाइड करेंगे कि हमें सी एन जी लगवानी चाहिए या नहीं। तो अब पैरामीटर्स की बात करते हैं। तो सबसे बड़ा पहला पैरामीटर है आपकी रनिंग कितनी है एंड आपका रजिस्ट्रेशन ईयर्स कितना चाहते हैं आप। ठीक है, फॉर एग्जांपल आपकी रनिंग ट्वेल्व टू ट्वेंटी किलोमीटर्स है तो आपको सी एन जी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपकी रनिंग ऑलरेडी कम है। अगर आप पेट्रोल व्हीकल लेंगे या आप डीजल व्हीकल में भी जा सकते हैं, लेकिन डीजल व्हीकल आप बहुत सोच समझ के लें क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस के उस पर जो दिल्ली और एन सी आर के एरियाज़ हैं उसमें डीजल जो व्हीकल्स हैं उसकी जो रजिस्ट्रेशन ईयर्स है वो टेन ईयर्स है। उसके बाद आपको फर्दर रजिस्ट्रेशन अलाउड नहीं होगा दिल्ली और एन सी आर में, क्योंकि दिल्ली आपको पता ही है वर्ल्ड की वर्ल्ड की हाईएस्ट पॉल्यूटेड सिटी है या फिर कैपिटल है किसी भी स्टेट किसी भी कंट्री की। तो इसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने ये गाइडलाइन की है कि कोई भी डीजल व्हीकल दस साल से ज़्यादा दिल्ली की रोड्स में रन नहीं करेगी। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जब आपकी कार दस साल की हो जाएगी तो उसके बाद आपको आउट ऑफ दिल्ली उसको बेचना पड़ेगा, जिसमें आपको जो वो प्राइस कोट करेगा आपको उसी में बेचना पड़ जाएगा, तो आपको वहाँ पे लॉस हो सकता है। ठीक है, तो पहला आपका है आपकी रनिंग कितनी है और आप रजिस्ट्रेशन ईयर्स कितना चाहते हैं या फिर आपका किस स्टेट में आप लोकेट करते हैं। सेकंड is petrol price, कि पेट्रोल प्राइस या डीजल प्राइस कितना चल रहा है। ठीक है, अभी ऑलमोस्ट नाइन्टी टू नाइन्टी टू नाइन्टी two rupees चल रहा है और किसी स्टेट में हंड्रेड क्रॉस भी कर चुका है पेट्रोल। तो आप उसके अकॉर्डिंग अपना बजट देख के, अपनी रनिंग देख के इसको कंसिडर करें कि आपके लिए क्या सूट करती है। ठीक है, सेकंड is environment pollution. आप अगर आप एक एनवायरमेंटलिस्ट एनवायरनमेंट के बारे में सोचते हैं, उसको कंसिडर करते हैं और एक एक्टिव अप्रोच रखते हैं एनवायरनमेंट के लिए, तो आपको बी एस सिक्स या फिर किसी भी पेट्रोल व्हीकल में आपको सी एन जी के लिए ज़रूर जाना चाहिए और डीजल को थोड़ा अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि आ, ये ज़्यादातर देखा गया है कि जब से जो पॉल्यूटिंग व्हीकल्स हैं वो डीजल व्हीकल्स हैं।
जो जनरेटर्स होते हैं वो भी डीजल में चलते हैं, तो वो बहुत पल्यूट करते हैं। दिल्ली में अगर आप कोई आप दिल्ली में रहता है, जो मेरी वीडियो देख रहा है उसमें कोई दिल्ली में रहता है तो उनको पता होगा कि जब भी आ, हमारा दिल्ली में एनवायरनमेंट पोल्यूशन पीक पे होता है तो दिल्ली गवर्नमेंट जो जनरेटर्स हैं, जो शादी में यूज़ किए जनरेटर्स हैं, उसको बैन कर देती है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ बैन कर देती है। और जो ओला उबर कंपनीज़ हैं उसमें भी डीजल व्हीकल्स अलाउड नहीं है। तो ये कुछ अप्रोच, एक्टिव अप्रोचेज हैं जो कंपनीज और गवर्नमेंट लेती है। इसकी वजह से हमें भी दिल्ली, हमें भी, और जैसे कि आप अभी रिसेंटली देखेंगे कि किसी कंपनी ने I guess Honda या फिर मारुति सुजुकी ने डीजल व्हीकल्स बनाना बिल्कुल बंद ही कर दिया। मैं एग्जैक्टली नहीं बता रहा कौन सी कंपनी है, लेकिन इन दोनों में से एक किसी व्हीकल ने डीजल व्हीकल्स बनाना ही बंद कर दिया है, शायद स्कॉटा ने स्कॉडा ने भी बंद कर दिया है। तो अगर आप एनवायरनमेंट पोल्यूशन के लिए एक एक्टिव अप्रोच रखते हैं तो आप डीजल व्हीकल को अवॉइड कर सकते हैं। अगर हम अवॉइड करेंगे तो कंपनी उसको बनाना ही बंद कर देगी। तो थर्ड is usage. आपका यूसेज क्या है, आप कार को प्राइवेटली यूज़ करना चाहते हैं या कॉमर्शियल यूज़ करना चाहते हैं। अगर आपकी कॉमर्शियल है तो ये लाजमी है कि आपका जो रनिंग है वो भी ज़्यादा होगा, ठीक है। तो कॉमर्शियल व्हीकल में आप सीएनजी इंजन के लिए जा सकते हैं। Next question is B S six में सीएनजी ऑन पेपर चल रही है नहीं? तो ये आ, इसका मैं जवाब देना चाहता हूँ कि एक्चुअली अपने जो मैंने एक्सपीरियंस फेस किया मैं उसके बारे में आपको जवाब दूंगा कि आ, जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस थी कि बी एस फोर इंजन बंद करके B S six engine market में लाने हैं, वो March thirty one two thousand twenty था। उसके बाद जो भी व्हीकल लॉन्च होंगे वो बी एस सिक्स होंगे और उसके बाद March thirty one last date है कि बी एस फोर रजिस्ट्रेशन की। तो एक्चुअली क्या हुआ, जब ये, आ, ये लॉ इम्प्लीमेंट किया गया तो मैंने तब तक कार ले चुकी, ले ली थी और होंडा ने अपनी बी एस सिक्स वर्जन ला दिया था मार्केट में, क्योंकि hondaamaze around January to February पूरी बी एस फोर जो लॉट था पूरा बी एस फोर का लॉट बिक चुका था। तो मैंने मार्च से पहले ही ले लिया था अपना बी एस सिक्स वर्जन, ठीक है। तो उसकी वजह से मेरा B S six version April से पहले रजिस्टर भी हो गया। अब नया लॉ आया है, बी एस सिक्स का नया लॉ आया है, नए रूल आए हैं, नए नोटिफिकेशन आया है, तो लाजमी है कि सी एन जी से रिलेटेड भी उसका नया रूल आया होगा, जिसकी वजह से जो भी एक अप्रैल से बाहर रजिस्टर के जो बाद रजिस्टर्ड व्हीकल है उसमें बिल्कुल सी एन जी लगाना थोड़ा मुश्किल हो गया, उसको ऑन पेपर चढ़ाना मुश्किल हो गया। क्योंकि मेरी सी एन जी अप्रैल से पहले रजिस्टर हुई थी, इसलिए मेरा सी एन जी ऑन पेपर चढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं हुई। आप मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने जो सी एन जी वेरीफाइड जो गवर्नमेंट ऑथराइज जो इंस्टॉलर है उनसे एक बार कंफर्म कर लें कि ऑन पेपर होगी या नहीं। आप तभी चढ़ाएं जब वो पूरा आपको आश्वासन दे दें कि आपकी ऑन पेपर कार हो जाएगी, उससे पहले बिल्कुल भी चढ़ाने का रिस्क ना लें। क्योंकि मैं आपको एक रिसेंटली एग्जांपल देना चाहता हूँ। मेरे फ्रेंड ने मारुति सियाज परचेज़ की है, वो भी चाहता था कि सी एन जी इंस्टॉल कर सके दिल्ली से, बट उसकी नहीं हो पा रही है क्योंकि स्टार्टिंग में आ, उनकी उसकी कार में सी एन जी तो इम्प्लीमेंट इंस्टॉल कर दी है, लेकिन गवर्नमेंट ने जब उन्होंने ऑन पेपर चढ़ाने की बात की तो गवर्नमेंट ने इसको डिनाई कर दिया, क्योंकि बी एस सिक्स में सियाज वर्जन में अभी बी एस सिक्स में नहीं आ रही है सीएनजी ऑन पेपर, ठीक है। Next question is company fitted CNG के लिए जाएं या फिर आफ्टर मार्केट सीएनजी के लिए जाएं? तो इस it's completely based on availability कि कोई कार सीएनजी में अवेलेबल है और कोर, कोई कार सीएनजी में, मेजॉरिटी ऑफ कार सीएनजी में अवेलेबल नहीं है। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी कार लेना चाहते हैं। जैसे कोई आप सेडान लेना चाहते हैं around ten to twelve lakh rupees की सेडान है, वो कोई भी कार जो है सीएनजी में अवेलेबल अभी नहीं है, तो उसको आप में आपको आफ्टर मार्केट सीएनजी का ही ऑप्शन लेना पड़ेगा। लेकिन अगर आप पाँच छः सात आठ लाख रुपए नौ लाख रुपए की कार लेना चाहते हैं, उसमें आपको मार्केट में बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे जो सीएनजी में अवेलेबल है, जैसे कि Hyundai की ऑरा है और टाटा की एक दो कार है, Hyundai की भी ऑरा बता दिया है मैंने, होंडा की शायद कोई कार अभी सीएनजी में अवेलेबल नहीं है, इसी वजह से मैंने भी आफ्टर मार्केट में गया। तो कम्प्लीटली बेस्ड, अगर हम बात करेंगे कि कौन सी बेस्ट होती है, तो ऑब्वियसली जो कंपनी फिटेड सीएनजी होती है वो उसकी जो इंजन है, उसका जो पूरी बॉडी स्ट्रक्चर है वो इस तरीके से कैलिब्रेट किया जाता है कि उसमें सीएनजी फिट हो सके। लेकिन जो आफ्टर मार्केट है उसमें आप बाद में उसमें ऐसा स्ट्रक्चर मतलब आप उसको अमेंड करते हैं या फिर मोल्ड करके सीएनजी को इंस्टॉल करते हैं। इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं आता क्योंकि मतलब आज की टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी हो चुकी है, लेकिन 1920 का फ़र्क रहता है। तो इसी वजह से मैं आपको, अगर आप, आपकी, आपकी मनपसंद कार अगर आपको सीएनजी में कंपनी फिटेड मिल रही है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप कंपनी फिटेड के लिए ही जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि 12 किलो सिलेंडर के कि 12 किलो सिलेंडर के लिए जाएं या फिर 14 किलो सिलेंडर के लिए। तो एक्चुअली जो 12 किलो सिलेंडर होता है उसमें 60 लीटर का, 60 लीटर का वेट होता है एंड 14 केजी में 65 लीटर का अप्रॉक्स। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आपकी कार की जो, जो स्ट्रेंथ है वो कम है, यानी कि आपकी बीएचपी या फिर कम सीसी की कार है, तो आप 12 केजी सिलेंडर्स में जाएं। क्योंकि आप इमेजिन करिए कि अगर अराउंड 12 केजी उसके अराउंड 60 लीटर का सिलेंडर आप अपने बूट में लेके चल रहे हैं और आप में 5 लोग भी बैठे हैं, तो कार की परफॉर्मेंस को काफ़ी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। तो इसी वजह से मैं आप, अगर आपकी छोटी कार है, जैसे आप सेलेरियो ले रहे हैं या 5 लाख के करीब जो, जो भी हैचबैक मार्केट में है, अगर आप वो ले रहे हैं तो आप ज़रूर 12 केजी में जाएं। अगर आपकी ज़्यादा सीसी की कार है, जैसे आपकी अमेज़ है या आपकी इयॉन ईको है, अर्टिगा है, तो आप 14 केजी सिलेंडर के लिए उसमें भी जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीएनजी लगवाने से बूट स्पेस ख़त्म हो जाता है एंड क्या उसके बाद हम स्टेपनी भी नहीं रख पाते? नहीं, ऐसा कोई इशू नहीं आता है। कुछ कुछ कार में ऐसा होता है कि जैसे आप सेलेरियो में देखेंगे, अगर आप सीएनजी इंस्टॉल करवा लेते हैं पीछे, वैसे तो उसमें पहले से ही कंपनी फिटेड सीएनजी आती है, लेकिन अगर आप आफ्टर मार्केट भी लगा लेते हैं वो तो वो इस तरीके से सीएनजी को इंस्टॉल करते हैं कि जो सीएनजी सेलेरियो में उसके ऊपर आ जाती है। हाँ, आपका बूट स्पेस थोड़ा उसमें बहुत माइनस रह, मतलब बहुत कम रह जाता है उसमें सेलेरियो में।
या भी जो भी हैचबैक कार्स हैं। अगर आप कॉम्पैक्ट सेडान ले रहे हैं, जैसे जैसे अमेज़ या फिर ऑरा ले रहे हैं तो उसमें आपका ठीक ठाक स्पेस अच्छा खासा स्पेस रह जाता है। जैसे कि मैंने आपकी मेरी वीडियो में देख सकते हैं, मैंने अपना गाड़ी का डिटेल रिव्यू दिया है तो उसमें आप चेक कर सकते हैं कि स्पेस कितना रह जाता है। और आप उसमें और आप उसमें स्टेपनी भी ईजिली निकाल सकते हैं, इसमें आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि इंजन में क्या क्या चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। तो सी एक एक नेचुरल वे एक एक नेचुरल कंबशन का तरीका होता है पेट्रोल या डीजल का, ठीक है। अगर आप उसको एक ऑल्टरनेटिव फ्यूल देंगे तो आपको थोड़ा सा फ़र्क तो देखने को मिलेगा। मैंने मार्केट में देखा है कि जो CNG इंस्टॉल कर रहे होते हैं, जो ऑथराइज डीलर होते हैं, वो कहते हैं कि नहीं नहीं बिल्कुल इसमें कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा, हमारे वहाँ से लगवाओगे तो हम ऐसी CNG लगा के देंगे तो आपको परफेक्ट बिल्कुल सालों साल चलेगी और आपको इंजन में कोई भी आवाज़ या फिर आपको कोई भी परफॉर्मेंस में कोई डिफरेंस देखने को मिले, नहीं मिलेगा। तो आप खुद इमेजिन कर सकें, आप खुद इमेजिन करिए कि जो नेच एक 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 नेचुरल जो कंबशन होता है, कंबशन का जो मैकेनिज्म होता है किसी इंजन का, उसको आप बिल्कुल फ्यूल ही चेंज कर दें तो कुछ तो चेंजेस देखने को मिलेंगे ना। वो ल्यूब्रिकेशन नहीं हो पाएगा इंजन जो उसको चाहिए एक्चुअल में। तो इससे बचने के लिए आ, मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि आपको बिल्कुल आ, पूरी कार आपके सालों साल बिल्कुल न्यू रहेगी, लेकिन मैं आपको ये कह सकता हूँ कि आप इससे बचने के लिए कोई आप ऐसे मतलब एक थोड़ी ज़्यादा कॉस्ट वाली CNG लगाएं जो अच्छी CNG होती है, अच्छे डीलर से लगवाएं और उसको अच्छे तरीके से मेंटेन करें। अगर मैं आपको इसको थोड़ा इलेबरेट करके बताऊं तो आपको क्या करना है, अगर आप जब डीली अपनी डीलर से CNG इंस्टॉल कर लें, जैसे अच्छे से तो करना है तो पता ही है, लेकिन आपको अच्छे तरीके से मेंटेन भी रखनी है। जैसे अगर आप जब रन कर रहे हैं कार को अप, अपनी स्टार्ट कर रहे हैं, इग्निशन फर्स्ट टाइम जब आप डे में स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप ये इंश्योर करें कि आप पाँच से छः किलोमीटर आप पेट्रोल में रन करें, जिससे क्या होगा जो आपका इंजन है वो पेट्रोल से अच्छी तरीके से ल्यूब्रिकेट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप अपनी CNG में कार को ला सकते हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग कि आप टाइम टू टाइम उसको सर्विस में लेके जाएं और अच्छी तरीके से सर्विस करवाएं। तो ये होता क्या है, तीन चार साल तक तो कार CNG में भी नहीं अराउंड कोई प्रॉब्लम नहीं करती है तीन चार साल तक, लेकिन उसके बाद आपकी मेंटेनेंस पे डिपेंड करता है कि आपकी कार कैसे रन करेगी, उसकी वॉइस क्या होगी, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन था कि बी एस सिक्स की जो अमेज है मेरी, उसमें CNG का परफॉर्मेंस कैसा है। तो एक्चुअली इसमें आ, मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लाने वाला हूँ, आ, तो लेकिन मैं आप क्वेश्चन पूछ लिया है तो मैं आपको यहाँ पे एक शॉर्ट व्यू में बताता हूँ कि आ, मेरी जो कार है अराउंड एक साल पुरानी हो चुकी है CNG में, ठीक है। तो आ, वो around twenty two to twenty four thousand मेरे को एक्चुअली या, एग्जैक्टली याद नहीं, लेकिन बाईस से चौबीस हज़ार किलोमीटर चल चुकी है, जो एक बहुत अच्छा खासा रनिंग है। क्योंकि मेरा रनिंग ज़्यादा है, अगर मैं इमेजिन कि अगर मैं यही रनिंग पेट्रोल या डीजल से करता At the cost of ninety या फिर एटी जो भी डीजल या पेट्रोल का प्राइस चल रहा है तो मेरा कितना ज़्यादा कॉस्ट लग जाता कार में। तो इस वजह से मेरी सीएनजी लगाई है। तो उसका मैं डिटेल वीडियो, मेरी परफॉर्मेंस कैसी है, वो कैसी है, सब कुछ एक वीडियो में बताऊंगा, तो उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट is कि बी एस सिक्स में सी एन जी इंस्टॉल करने के बाद क्या एडवांसर लगाने की ज़रूरत पड़ती है? तो ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आप सी एन जी लगवाएं तो एडवांसर ही लगाएं। जनरली होता क्या है कि जो छोटी कार्स होती हैं जिनमें छोटी इन द सेंस कि जिसकी जो इंजन की स्ट्रेंथ होती है वो सीसी या फिर बी एच पी वो कम होता है, जैसे ऑल्टो एट हंड्रेड ऐसी जो कार्स होती हैं उसमें शायद एडवांसर लगाने की ज़रूरत पड़ जाती है, क्योंकि जो कम जो कार की जो परफॉर्मेंस होती है थोड़ी डाउन हो जाती है और जो एक्सेलरेशन होता है वो कम हो जाता है। लेकिन आपकी जो थोड़ी करीबन नौ दस लाख की आठ लाख की जो कार्स हैं उनके बी एच पी ऑलरेडी ज़्यादा होता है, उनकी एवरेज पहले से ही कम होती है, उसमें आपको एडवांसर लगाने की मेरे हिसाब से ज़रूरत नहीं है। मैंने भी अपनी कार में कोई एडवांसर नहीं लगाया है। ये लाजमी है कि जैसे अगर मेरी कार में अगर एडवांसर, मेरी कार में अगर एक्सेलरेशन कम होता तो मैं भी एडवांसर के लिए एडवांसर के लिए जाता, लेकिन क्योंकि मेरी कार का पिकअप अच्छा है तो मैं एडवांसर नहीं लगाना चाहता। आपको ये भी ध्यान में रखना है कि जब आप अगर अगर आप ज़्यादा ही बिल्कुल पेट्रोल वाला अगर एडवांसर चाहते हैं तो आपकी इसमें एवरेज भी कम होगी, तो आप इसको ध्यान में रखते हुए अपना एडवांसर लगवा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या सीएनजी को आरसी और इंश्योरेंस में ऐड करवाना ज़रूरी है? अगर नहीं करवाते तो क्या कॉन्सिक्वेंसेज या फिर नुकसान हो सकते हैं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसीलिए मेन मेरा वीडियो को, ये इस वीडियो बनाने का मेन मकसद इसी जवाब को, इसी क्वेश्चन को जवाब देना था। तो क्या होता है कि जैसे आप सीएनजी इंस्टॉल करवा लेते हैं, किसी कारणवश आप आरसी में इंस्टॉल नहीं करवा पाते हैं या फिर किसी गवर्नमेंट इंटरवेंशन की वजह से, जैसे अभी चल रहा है बी एस सिक्स में किसी कार्स में सीएनजी ऑन पेपर नहीं हो पा रही है तो नहीं हो पाता और आप इंश्योरेंस में भी कराना उसको भूल जाते हैं। भूल क्या जाते हैं, अगर आपका RC on paper, RC on paper में ही अगर आपका सीएनजी नहीं है तो इंश्योरेंस में आप करवा ही नहीं सकते। तो क्या होगा, गॉड फॉरबिड्स अगर आपका कहीं एक्सीडेंट हो गया या फिर किसी इंसिडेंट में आपकी कार पाई जाती है तो आपको हंड्रेड परसेंट लाइबल उस इंसिडेंट का माना जाएगा। या फिर आप नॉर्मल भी आप मूव कर रहे हैं, किसी ट्रैफिक पुलिस वाले ने देख लिया, ये बहुत कम चांसेस है कि आपका कोई डिक्की खोल के देखे और आपकी ये चेक कर ले कि आपकी सीएनजी इंस्टॉल है नहीं, या फिर आपके आरसी में देख ले। लेकिन बाई चांस ऐसा पकड़ा गया तो आपको मोटर व्हीकल एक्ट के उसमें कार आपकी जब्त हो जाएगी। तो आपका रजिस्ट्रेशन का चार्ज, जो आपका रजिस्ट्रेशन के जो पीनल सेक्शन है उसके अकॉर्डिंग आपको फाइन और पेनल्टी देनी पड़ेगी। और आपका अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता है कार का तो इंश्योरेंस तो आप भूल जाइए, आप कभी भी इसको क्लेम नहीं कर पाए, क्योंकि जो CNG जो फ्यूल होता है आपका सीएनजी, उसमें चार्जेस थोड़े बढ़ जाते हैं, उनके जो प्रीमियम के जो चार्जेस होते हैं वो बढ़ जाते हैं। तो इसलिए ये कराना बहुत ज़रूरी है। आपको एक दो हज़ार रुपये ज़्यादा देना पड़ जाए, लेकिन आप ये मतलब बहुत इंश्योर कर लें कि आप ये ज़रूर होना चाहिए, आपका सीएनजी ऑन पेपर और आपका इंश्योरेंस में ज़रूर सीएनजी होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन is कि अमेज के कौन से वेरिएंट को आप सबसे वैल्यू फॉर मनी समझते हैं? तो ये एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ये आपको डिपेंड करता है कि आपका यूसेज क्या है, आप कितनी गाड़ी रन करते हैं। तो मेरी गाड़ी रन ज़्यादा करती है और मेरी जो मोर ट्रैवल होता है मेरा हाईवेज़ पे रहता है, उसकी वजह से मैं अपना एक स्मूथ मतलब ट्रैवल रखने के लिए इसलिए मैंने मोर फोकस कहा कि मेरे को क्रूज़ कंट्रोल मिल जाए। नीचे के वर्जन में क्रूज़ कंट्रोल नहीं था और वी वर्जन में था, लेकिन उस समय वी वर्जन अवेलेबल नहीं था, तो इस वजह से मेरे को टॉप मॉडल लेना पड़ा। लेकिन आप अगर आपका जो ट्रैवल है वो दिल्ली सिटी किसी भी सिटी में है, आप ज़्यादा इंटर स्टेट ट्रैवल नहीं करते, हाईवेज़ में ट्रैवल नहीं करते हैं, तो आप टॉप मॉडल के उसमें ना जाएं। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप सबसे बेस वर्जन लें, आप एस वर्जन लें, उसमें आप तीन चार मॉडिफिकेशन कराएं, आप अपने टायर्स जो है उसको थोड़ा अप, अपग्रेड कराएं, क्योंकि उसमें फोर्टीन इंचेस के टायर मिलता है आपको, आप फिफ्टीन टू सिक्सटीन इंचेस का टायर लगवाएं। आपको रनिंग करते हुए परफेक्ट बैलेंस नहीं मिलेगा, आपका स्टीयरिंग में भी आपका इतना अच्छे से होल्ड नहीं होगा अगर आप छोटे टायर्स लगवाते हैं तो। तो इसलिए आप सिक्सटीन इंचेस फिफ्टीन इंचेस के टायर लगवाएं। आप इंफोटेनमेंट सिस्टम अपने अकॉर्डिंगली लगवा सकते हैं, तो बहुत सारे चेंजेस करा सकते हैं जो आपको कॉस्ट भी आपको कम लगेगी, जो आप कंपनी वाले ज़्यादा ले लेते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप बिल्कुल बेस वर्जन पे जाएँ, उसके बाद अपना मॉडिफिकेशन करवाएं। हालांकि कुछ मॉडिफिकेशन पॉसिबल नहीं है, उसमें आपको काम चलाना पड़ेगा, जैसे कि ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आप चेंज नहीं करवा सकते कहीं से भी, तो उसको आपको थोड़ा मैनेज करना पड़ेगा और कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। एक सवाल ये भी था कि मैंने बी एस सिक्स वेरिएंट ही क्यों लिया, जबकि you told in previous video कि आपके पास बी एस फोर का ऑप्शन भी अवेलेबल था। तो ये बिल्कुल सच बात है, क्योंकि मैं जो मेरा टाइमिंग था कार परचेज का वो बिल्कुल क्रॉस रोड पे था कि B S four version end हो रहे थे और B S six version market में आ रहे थे। तो इसकी वजह से आ, मेरे को जो बी एस फोर था उसमें अराउंड एक लाख रुपए का आ, मतलब बेनिफिट मिल रहा था इसी वेरिएंट में। तो मेरे पास दोनों ऑप्शन अवेलेबल थे, लेकिन मैंने एक लाख रुपए को नज़रअंदाज करते हुए बी एस सिक्स वेरिएंट में अपना ख़रीदने का वो चॉइस किया, क्योंकि ऑब्वियसली एनवायरनमेंट की वजह से भी, और सेकंड की उसमें थोड़ी पावर एनहांस मिलेगी, क्योंकि थोड़ी बहुत इंजन में कैलिब्रेट किया है होंडा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन is कि आपने कितनी किलोमीटर्स रन कर ली है अपनी कार सीएनजी में और कितना कैसा रिव्यू रहा। तो आ, मैंने जैसा कि अभी पहले क्वेश्चन में भी बताया कि इसका जवाब मैं एक डेडिकेटेड वीडियो के थ्रू देना चाहूँगा, जिससे आप और अच्छे तरीके से समझ पाएँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एवरेज कितना दे देती है सीएनजी में? तो इसके बारे में एक डेडिकेटेड मैंने वीडियो ऑलरेडी बना ली है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Next question is, is it possible to install CNG in diesel cars? तो इसका आंसर नहीं है, क्योंकि रीज़न ये है कि टेक्नोलॉजी तो I guess मैंने किसी रिपोर्ट में पढ़ा था कि टेक्नोलॉजी तो रेडी हो चुकी है डीजल कार को भी सीएनजी कार में कन्वर्ट करने के लिए, लेकिन वो बहुत कॉस्टली है। आपको पूरा मतलब अच्छा खासा इंजन कैलिब्रेशन करना पड़ेगा सीएनजी को इंस्टॉल करने के लिए, एक कॉस्ट इफेक्टिव पर्पस नहीं है। तो इस वजह से आप डीजल कार्स में आ, कोई सीएनजी नहीं लगाता है। एक हमारे सब्सक्राइबर पूछते हैं कि उनका मॉडल we है और उन्हें प्रॉब्लम आ रही है पेट्रोल के जो सेंसर में। तो ये पेट्रोल के सेंसर्स में जो होंडा की जो जितनी भी कार्स हैं, होंडा सिटी में भी ये प्रॉब्लम आ रही है। ये प्रॉब्लम मेरी कार में भी है, लेकिन मेरे को इतनी बड़ी नहीं लगती है, क्योंकि जब कार मेरी पाँच से छः किलोमीटर पेट्रोल में रन करती है तो सेंसर में वो ईजिली जितना पेट्रोल है मेरी कार में वो ईजिली दिखा देती है। तो आपको ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आपको लगे कि आपका पेट्रोल, क्योंकि इसमें क्या होता है कि आपकी जब सीएनजी में कार रन कर रही होती है तो आपको जो एग्जैक्ट पेट्रोल जो आपका लेवल है वो नहीं बताती है कार। तो इसमें आपको ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आपको जब भी लगे कि आपका पेट्रोल ख़त्म होने वाला है तो आप कार को बंद करके दोबारा स्टार्ट करें, आपको एक्चुअल पेट्रोल लेवल पता लग जाएगा, या फिर आप सीएनजी से दोबारा पेट्रोल में वाला जो बटन होता है उसमें जाके आप चेक कर सकते हैं आपको में कितना पेट्रोल लेवल रह चुका है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या hondaamaze के ऑथोराइज डीलर से सीएनजी लगा सकते हैं? अगर येस तो क्या इसमें वारंटी वॉइड नहीं होगी? तो गाइस इसका मैं ये बता दूं कि एक्चुअल में कोई, क्योंकि होंडा की, की किसी कार में भी I guess CNG नहीं आती है, तो उनका कोई ऑथोराइज डीलर नहीं है। किसी भी कंपनी का कोई ऑथोराइज डीलर नहीं होता है। अगर है तो भी फिर भी आपको अगर कोई कह रहा है कि आपको ये ऑथोराइज डीलर है होंडा का या फिर किसी कंपनी का, तो वो भी अगर डीलरशिप आफ्टर मार्केट इंस्टॉल करेगा तो आपकी वारंटी वॉइड होगी ही। ऐसा कोई भी डीलर नहीं है आफ्टर मार्केट में। अगर आप CNG fitted, company fitted CNG लेते हैं, शोरूम से बाहर कंपनी सीएनजी लगी होती है, तो उसमें आपकी वारंटी वॉइड नहीं होगी। कंपनी से बाहर आ गई उसके बाद आप अगर सीएनजी लगवाएंगे तो आप कहीं से भी लगवा लें, वो सीएनजी वॉइड होगी ही होगी, ये आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीएनजी लगवाने पे सर्विसिंग में होंडा वाले प्रॉब्लम करते हैं क्या? तो ऐसा कुछ नहीं है, होंडा की सर्विसेज बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी कंपनीज की सर्विसेज में मानी जाती है और ऐसे ही वो कोई प्रॉब्लम नहीं करते हैं। आपकी जितनी फ्री सर्विसेज है फ्री सर्विस रहेंगी, लेकिन वो आपकी वारंटी वॉइड हो जाती है, वो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। बाकी उसमें कोई सर्विस में कोई प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन is कि which CNG is best for Amaze, मैंने कौन सी सीएनजी लगवाई है? तो आ, मार्केट में बहुत सारी सीएनजी है। मैं जेन्युइनली किसी भी एक कंपनी को प्रमोट नहीं करना चाहता, लेकिन अपने व्यूज़ के, अपने रिव्यूज़ के अकॉर्डिंग और जो मैं यूज़ कर रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग मैं आपको सजेशन ज़रूर दूंगा कि आप कौन से उसमें जाएँ। तो मार्केट में टोमेस्टो और बीआरसी, लोवाटो की कंपनी, जो ये कुछ फॉरेन कंपनीज हैं वो मार्केट में है। तो मैंने जो लगाई है वो लोवाटो की ओ बी डी टू लगवाई है, तो आप उस, आप भी उसमें जा सकते हैं। मेरा परफॉर्मेंस अभी तक बहुत अच्छा रहा है, रिव्यू इसका बहुत अच्छा रहा है। मैं उसको डेडिकेटेड वीडियो, जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि मैं उसको डेडिकेटेड वीडियो उसकी लाऊंगा, नेक्स्ट चैनल में नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा। तो आप Lovato two O B D, Lovato O B D two की उसमें जा सकते हैं, या फिर आप, आप बाकी टोमेस्टो वगैरह बी आर सी की भी दे सकते हैं, वो थोड़ी कम कॉस्टली होती है। अगर आपको कॉस्ट इफेक्टिव, कॉस्ट का कोई इशू नहीं है तो आप ओ बी डी टू लोवाटो में जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसकी वही कि पेट्रोल सेंसर में प्रॉब्लम होती है क्या सी एन जी लगवाने के बाद? जी बिल्कुल सही, आपने जहाँ से भी सुना ये बिल्कुल सही सुना है। जो पेट्रोल का सेंसर है वो जब आप सी एन जी इंस्टॉल करवा लेते हैं वो उसके बाद काम नहीं करेगा, वो तभी काम करेगा जब आप पेट्रोल में रन करेंगे। अगर आपको इसमें इशू लगता है कि आपको पेट्रोल का, अ, लेवल नहीं पता लगेगा तो ऐसा कुछ नहीं है। जब भी आप कार को स्टार्ट करेंगे तो एक्चुअल लेवल, जब तक वो पेट्रोल में रन करेगी वो एक्चुअल लेवल बताएगा, सी एन जी में आने के बाद वो एक्चुअल पेट्रोल लेवल नहीं बताएगा। तो guys that's it from the video. ये सारे क्वेश्चन है। अगर आपके और भी क्वेश्चन हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं सी एन जी से रिलेटेड। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। Thank you so much.